नमस्कार आप देखे हैं मारे खाज शो क्या कहता है इसलाम मैं हूँ पेनाज और लगातार हमारी कोशिश होती है अपने इस शो के जरीए इसलाम को लेकर जो अलग-अलग तरह के बयानात आते हैं या पर जो सवाल आपके जहन में उठते हैं उनका जवाब जानने की कोशिश करें कि सही मायनों में कुरान और हदीसें उन तमाम बिद्दों को लेकर क्या कुछ कहती है हाल के दिनों में कई बार मेरे शो के दौरान भी कई धर्म गुरू आई या कई एक्स मुस्लिमा आई जिनों ने दावा किया कि भई इसलाम में महिलाओं की हैसित जो है वो सिर्फ बच्चा पैदा करने तक है यानि कि सिर्फ उनका जो काम है वो बच्चा पैदा करना है उनकी राए को बहुत ज़्यादा तबज्जु नहीं दी जाती है उन्हें कमकल माना जाता है उन्हें अपने शोहर या अपने रखवाले के बिना कहीं घूमने फिरने सरजने सा बढ़ने की भी आजादी नहीं है इसलाम में ये भी कहा गया है कि सबसे ज़्यादा महिलाएं जो है वो जहनुम में अगर कोई जाएगा तो महिलाओं की तादाद ज्यादा होगी तो इन तमाम पहलिओं पर वाख़ी में क्या पुरान हदीसों में ऐसा कहीं कुछ लिखा हुआ है या फिर ये गलत भावनाएं हैं जो इसलाम को लेकर पहलाई जा रही है इस पर चरचा करने के लिए हमारे साथ इसवक्त सोशल एक्टिविस्ट और इसलाम की जानकार हमारे साथ इसवक्त जोड़ रही है महली सरकारी और जिवा खान आप दोनों का बहुत-बहुत स्वागत है महली सबसे पहले में आप से जानना चाहूंगी कई बार कहा जाता है कि इसलाम में महलाओं को वो दर्जा नहीं है जो पूरुशों को है उन्हें कमतर माना गया है और उनकी जो जरुद है वो सिर्फ और सिर्फ बच्चा पिदा करने तक है इसलाम की नजर में क्या इसा है जी थे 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 आपको एपको प्राइब करता है वो तर रिलिजिन नहीं करते होगी जहां पर तिर्फ और तिर्फ उसकी बोडी पर फोकुस किया जाता है कि बस बच्चा प्रदा गरने की मशीन है उसको ढफ रखो तो वो ऐसी चीज है उसको तरफ एक कैद में रखो उसको बाहर ही निकलने दो तो वो एक मार्शारोट की प्रिये किया हुआ है जैसे घुटन का जैसे कहते है ना मार्शारोट में कोई राई इसनी है उनके आपकी चाहे गवाही हो चाहे इनहेरेटिंस हो क्या मर्शारोट का आपके ओपर हाक हो तो ये बात तो साथ ही है उनको कोई डिनाई नहीं करते हैं और ये बुक्स में भी इखावाई जी जिवा मैं आपसे जानना चाहूंगी क्या महलीस किराय से आप इतफाक रखती हैं कि सिर्फ एक अबजेक्टिफाइड है इसलाम की नजर में ओरत हो सकता है वो हो पर मैं उनके बातों से बिलकुल भी इतफाक नहीं रखती हूँ मेरे साथ तो ऐसा कोई भी सिच्वेशन नहीं है और नहीं मेरे आसपस जो भी महिला हैं मैं ऐसे सिच्वेशन देखती हूँ बिलकुल फ्री है पढ़ने के लिए आजादी है और अपने बच्चियों को अच्छे से रहने के लिए बोलना जैसा टाइम आ गया है कि घर से निकलते हैं बच्चियों पर बलातकारी जपट पड़ते हैं नजर गडा के रखते हैं तो ऐसे मैं बच्चियों को सुरक्षित रहते रखना बोलना कौन पी गलत बात है तो क्यों क्यों यह पतSTA है सरकार में बैठे वे हैं और वो बलातकारेओं के साथ देंगे नाखिबलाओं के साथ सुलक्षा देंगे अच्छा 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 एक दोख रही है अगर अगर इतना ही आवरू की चिंता है तो पुरुष पुरुष नजर का परदा क्यों नहीं करता अच्छा अच्छा आवड़ुष नजर का अच्छा विद्व नहीं करता है तो कपड़ों से कुछ नहीं होता है सिर्फ जहनियत का पता चल रहा है कि आप युड़ को सिर्फ कपरों से ही जल्च कर रहे हैं अगर आपको पैसे मिले हैं, जिवाखान तमीज से, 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 जिवाखा आप समझ में आया आप अपनी भाषा सुधारी एफ़ेगा आप मुझे बचाएए कि मैं कैनेडा में लेखे वे भीज परेट हूँ पाकिसान में बुछेंट नहीं हो यह क्या बात बचाएए इसका बचाएए ना आप इखने से कुछ नहीं होगा आप मुझे इसका जवाब दे हैं कि मैं यहां कैसे प्रोटेक्टेड हूँ मैं यहां कैसे वाज इसका सब्सक्राइब हो सभी की बेटिया होती है आप इसमें आज बेटी की चिंता हो गई आपको सुनाई देता है आपس यहां पर ना तो सर्फ बिलकसबानों की बात की ना निर्भिया की बात किया आज आज क्या एया तेयारी करके आई पर आप गोलेंग siy तो पूझेगी आप गया टायारी नहीं थूम तू और बता दीजिए मेरा टॉपिक क्या है जेबा मेरा टॉपिक क्या है जेबा तो उस पर रही है ना सुनिए आपर अच्छा अगर आजाबी नहीं होती तो मुहतरमा चैनल पर बैट कर कैसे बोल रही होती है जेबा है मुझे आजाबी सेना मैं सबखेरन में कैनडी क्या में तो मुझे है य continu है यह नहीं सबखे करह खङ méli जेबाद स청ब गनृ वर्य है मुझे कांडी केनडी इसल्मक मिल्क ने नहीं दिया है यहाँजिर इसल्मान होते हैं तो आये हैं metjar आगे पीछे कोई है के नहीं अगर आपके परिवार से अजादी मिली है तब तो आप बोल रही है तो आप तो आपके स्टेट्मेंट को ही यहां पर जुखला रही है तो आपके पती ने इसलाएक बनाया जबा खान एक महिला खुद भी सक्षिंग हो सकती है उसे पितार पिता की जरुत नहीं होती है पितार पती उसे नहीं बनाएंगे खुद भी पढ़नेंगे अग्रेजी में कहाँ अग्रेजी में पूचूँगे तिक है लेकिन उन्हीं तीन सवालों को जभाब पहले आप इधर की बात ना करते हुए सिर्फ और उन सवालों पर कॉंसेंट्रेट रखिएगा ठीक है अपनी मन मर्जी कपड़े पहनने की बुरका उनी के लिए क्यूं है हिजाब उनी के लिए क्यूं है अगर कई इसलामिक मुल्क हैं जहां पर महिलाओं को कार नहीं चलाई जाती पूरुष के बिना निकलने की अजाज़त नहीं है क्या कुरान और हदीसों में ऐसा लिखा हुआ है कि वो तैयार होकर सज समरकर इतर लगाकर अगर अपने शोहर या फिर अपने रखवाले के बिना नहीं किया ना मेरे आसपास जो भी लोग हैं इस तरह कोई टिका टिक नी करते हैं पता नहीं आप कहां की बात कर रही हैं अच्छा और जो मैनाई जब कैमरे में भी आज बैठी हूँ अपने शोहर के बोलने से मैं तो आज डिबेट भी नहीं करने वाली थी लेकिन मेरे शो क्षिए क्षी पढ़ाया है बहुत अच्छी बात है आपके पिताह भॉछ बॉछ शाङनदार सख्सियत लगी हैं लेकर मैं पिर हिना खान को क्यों पत्वा मिलता है। इसलाम में महिलाओं को कमक लिए बोला जाता था कि चाइना पड़े तो बेजिए और आप सलेला लेस्टेम की जो पत्नी थी खदीजा वो इसने सुमें थी इसलाम में महिलाओं की गवाई आदे हैं आपको आयत बता है 434 के उसमें कुरान में क्या लिखावा है आपने पढ़िए कभी वह आयत उसमें किसा बीवी की पटाई लिखी वी है अब आप उसको बोल दीज़ा वो इस कॉंटेक्स में है अगर जब एक आपकी कुरान एक ऐसी बुक जो के खुद कह रही है कि आप आप पीर सकते हैं उसके साथ बिस्तार अलब कर दें मैदम आप जब ये वाली मुहतरमा बोल रही है तो आप उनको एंटरप्ट नहीं कर रही है लेकिन जब ही मैं कोई अच्छा जवाब दे रही हूं तो आप एंटरप्ट करनी है ऐसा क्यों अकर डिबेक्ट चल रहा है तो दोनों का एंटरप्ट कीजे जब आप उससे सवाल करनी है और मैं जवाब दे रही हूं तो बीच में आप सुन भी नहीं है अपने घर का बताना चाहिए कि अपने घर में क्या रूल चल रहा है मैं मुझे घर का नहीं पूछना मैं मुझे घर का नहीं पूछना यह कहानी घर-गर की नहीं चल रही है मैं मुझे यह कहानी घर-गर की नहीं खेलना मुझे इसलाम क्या कहता है यह मेरे शोका नाम है मुझे आपके पापा कितने अच्छे थे, मम्मी कितने अच्छी थी, आप खुश किसमत हैं, मैंने का ना, अरे भाई, मैंने यहाँ पर आपको, मैंने आपसे क्या कहा, मैंने आपको यहाँ पर उच्छा है, इसलाम में, फिर से सुनिए, फिर से सुनिए जिबा, मैं कह रही कि इसलाम में महिलाओं को पीटने मारने की इजाज़त है, शोहर अपनी बीवी को पीट सकता है, ऐसा कुरान की आयतों में लिखा हुआ है, ऐसा हदीसों में लिखा हुआ है, क्या महिली जूट बोल रही है, अच्छा, नहीं गलत है, जिसने भी बताया, यह गलत एंटरप्रे और 30 को जाके प्लीज परें, उसमें क्या लिखा है, आपकी शाहिए रांके खुर जाएंगी, जदा तर और अपना और तो यह नहीं पता कि लिखावार, वह गलत है, अच्छी अच्छी आपकत होती है, वह उस प्यार से वीट को प्रटेट करेंगी, जब को पादा है, और जबा, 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 आपके पास पुरान है, आपके पास मोबाइल है, कुरान और हदीस है, वह गूगल करने को कह रहे हैं, कौन सी आयत बताईए आपने महलीज, एक बार फिर से दोहरा देंगी, प्लीज, आयत 434, सूरे निसा, सूरे निसा की आयत 434 खोल लीजे, और आपको पता चल जाएगा के लिखा है, ठीके, इतने में महलीज से एक सवाल कर रही हूँ, उतने आप एक बार गूगल कर लीजे, ठीके, महलीज मुझे एक बात बताईए, मैं जो पढ़ी हूँ, मैं जानती हूँ, तो चलिए आप अ सीधी जो सवाल पूछा है, अगर आप इसलाम को गलत तरह सा एंजबेट पर बैठी है, तो मुझे भी बाते हैं, आप सीधा जाके गूगल करें, मुझे बताएं के लिखी है के नहीं लिखी है के नहीं लिखिया है, आपने गुरान नहीं पढ़ी के बाते हैं, आपने पढ पढ़ी के जिखा तो नहीं है, तो मैडम को बोलिए जड़ा तर्जुमा करके पढ़ दे और मतलब बता दे, मैंने बहुत अच्छे से पढ़ी है, इसलिए मैं बता रही हूं, आप पढ़ दिया जाता था, लेकिन जब इसलाम आया उरूज में, तो बच्चीों को और महिला को मां सम्मान मिला. आपने कोई भी परिवार ऐसा नहीं देखा, तो जो फत्वे आते हैं, हेना खान को जो फत्वे दिये जाते हैं, कई मुस्लिम, आप वो मुहतरमा को पूरा कम बोलने दीजे, मैं सुप चप सुनती हूं, एक सिकंड, सुनिए न जबा, अराम से बात करें, कोई चीक चला नहीं पत्वे ये, मांतिक रोगी लोग फत्वा देते हैं महिलाओं को, एक मिनिट, क्या इसलाम में महिलाओं की गवाही आदी मानी गई है, हाँ या नहीं, क्या इसलाम में महिलाओं को कमकल माना गया है, हाँ या नहीं, क्या इसलाम में महिलाओं को अपने शोहर के बगएर सजने सवरनी की इजाज़त है, हाँ या नहीं, तीन सवाल हैं तीनों के जवाब दे दीजे इसलाम में बच्चे की पहली तर्बियत बोला जाता है मा के गोद में होती है और सबसे अच्छी तर्बियत वही होती है जो मा तर्बियत देती है बच्चों को और बोला जाता है माँ को बच्चों को बहुत अच्छे से तरगियत देने के लिए अगर माँ को कम अकल माना जाता तो ये होता कि बच्चों को माँ के गोद से ले लिया जाता बच्चे एक साल दो साल के होते हैं लेकिन माँ के गोद में बोला जाता है माँ के पैरों के नीच अगर मेरा अगर मेरा अगर मेरा एजिंडा है तो आप मेरे मुझे तमाच हमारी आप खोल के रख दीजे सारी पॉल बताईए हवाला दीजे आयत का जूटा साब इपीचे मुझे जहन्दम बना के रखी जाती तो प्लीज आप छोड़ा सा कुरान पढ़िए पिर आपको पता चलेगा मा के पैर के नीचे जन्नत है तो उठी मा को फिर मिया भी सकता है ये भी लिखाव है तो इस कॉंट्रिक्टिक्ट्रान में बहुत सारी कॉंट्रिक्ट्रिक्शन जे इस तरह की नीवी है ये आप में जो बाते ही की ना पहले और वर्तों को वो जिंदा दफन कर दिया जाता था उमको जाइदा भी जिस दोज़ा और मन खजित कहानिया है वो ऐसी कोई चीज नीथी उसका जिवा मेरे एजंडे की पोल खोलिए महलीस के जूट की पोल खोलिए और बताईए हमें आयत का हदीसों का हवाला देकर कि हम जूट बोल रहे हैं ये गलत जानकारी है क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जूट खुले आप जैसे कई लोग जिनको ये लगता है कि ये एजंडा चल रहा है उनको समझ में आए कि हम क्या रहे हैं मेरा यहां पर कोशिश आप तो मानेंगी नहीं लेकिन यहां पर कोशिश सिर्फ और सिर्फ सही जानकारी देने की है वो भी इसलाम के जानकारों की मारफत या मैं कुछ नहीं बोल रही हूं महली से पूचती हूं, आपसे पूचती हूं महली सावाश नहीं आ रही है शायद जिबा को मुझे आपकी वाज आ रिए महली सका ओर करे है dad can we hear क्यों कि कही गलत इंटर्पेटेशन की कि भी गुणाईश है थोड़ा बता पाएंगे आप इसके बारे में यह हमेशा बात यही करते हैं कि जब भी आप इनके सामने कोई आयत रखेंगे तो सबसे पहले बात होती इसके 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 मारने का लिखावा है फूर्फली दृफली तो इसमें लोग आके कहते हैं आप सभी इसके मारना है आपने एक मस्वास पे मारना है आपने उनके मूँ पे मारना है उनका फून निगलना चाहिए हड़ीया चूतनी चाहिए और बूजनी आने चाहिए जैबा मैंने गूगल किया है मुझे नहीं पता है और आप भी कर लीजे जो सूरे निशा की आयत नमबर 34 है उसमें सब बाते हैं यह कह रही है महली सरकारी लिखी हुई है कि पहले प्यार से समझाओ नहीं माने तो बिस्तर अलग कर लो नहीं माने तो हलके से मारो जिस इतना मारो कि हड़ी नै टूटे खून ना निकले तो यानि कि कही न कहीं मारने को सई ठहराय गया है लगता है जेबारे Light को मेंच रहे हैं कुरान हदीसों में लेकिन साथ ही वो ये भी कहते हैं कि भाई ये जो आप बात कह रही हैं मारने की उसकी इजाज़त कुरान नहीं देता है यह देता है यह आप जैक्टिव 434 में दिख लें और उसका एरबिक वर्ड भी है मैं आपको उसका भी बता देती तो इसमें वर्ड यूज़ किया गया जिसको वाकल में कहते हैं मारना यह आपके सामने है इस नाथ वेर्णा ओमें अभी वाक आप खोड़ अपने पर बदाना चाहिए लेकिन इसलाम में यह लिख नहीं लेकिन यह लिख दोगता है करनी यह गुना है और अब लिखा भी होगा तो शायद लिखा होगा गुर्वान में ये भी लिखा है कि एक बंदे की जान लेना जाए पूरी इंसानियत की जान लेने के बराबर है फिर गहा है कि यहूदियों को मारो यहां तक के पेड यह पत्र है वो गवाई देगा कि देखो यहूदी मेरे पीछे खड़ाव है उसको आके मारो तो बात यह हो रही है ना कि कॉंट्रेटिक्शन बहुत सारी है पहले जो जो जब इसलाम अपनी जोर पे नहीं था तो उनमें आपको दिखेगा कि उनमें बहुत प्यार है मुहापत है और जैसे आगया आप देखेंगी तो हदीशा और अब वाइलेंट जाती है और उसमें उस्ता दिख रहा है आपको देखेंगे जिसे अगर हम बात करें निकाह की एक पती-पत्नी के रिष्टे की तो एक शोहर और बीवी का रिष्टा क्या बताया गया है बीवी को क्या जगह दी गई है बराबरी की जगह दी गई है अपने अब अब बात करेंगे जगह दी गई है या सिर्फ उसको बच्चे पड़ा करने के लिए बीवी है यह कहा गया है कि आपके हस्बेंड को आपका खयाल रखना है मगर आपको अपने हस्बेंड की हर चीज हर बात मान तो लिए इसमें यानि इतना से आप उनके गुलाम ही हो इतना से क्योंकि वो कमा के ला रहा है वो ब्रेड वेनर है तो उसकी आपके हर बात की चाहिए वो कुछ भी हो इसमें एक जगाई लिखावा है कि आप अपने जब आपका मर्द आपके पास आता है और वो कहता है कि आपने हम पिस दिरी कर दी है तो और आप बच्चा भी प उसको आपको मना नहीं कर सकती है आपको उसी होग आप तु गिव इट टू है और अगर आप मना करती है तो फिर आपके उपर सारी राद जो है परिष्टे लानत भी जब जिखी नहीं है ऐसा है क्या फिजिकल इंटिमेसी के लिए अपनी चाहत नहीं है महिला की उससे सिर गुलाम की तरह से अपने शोहर की बात माननी है और अगर वो नहीं मानेगी तो पूरी राद फरिष्टे लानत भेजेंगे उस पर जबा जबा आप सुन पा रही है मुझे जबा आप सुन नहीं पा रही है क्युकि हमारे याँ से तो सब लोग कह रहे हैं क्या आपको आवास पूरी जा रही है टेकनिकल चेक में आपने हामी भी भरी आपको आवाज आ रही है आप सुनना नहीं चाह रही है। कोई चीज जिसको criticize किया जा रहा है या कोई एक पक्ष उसको लेकर अलग विचार धार रखता है, interpretation रखता है, तो दोनों चीज़े सामने आएं ताकि इसलाम को मानने वाले या इसलाम को लेकर समझ रखने वाले या जानकारी हासल करने वाले लोग जो हैं, वो सही राय अपना सकें, इसलिए हम कह रहे हैं कि यहाँ पर पैनल पर आए हुए विचार, इन लोगों के अपने निजी विचार थे, इनकी अपनी interpretation थी, कुरान और हदीसों की, अपने experiences थे, आप जब भी कोई राय बनाएं, तो खुद कुरान हदीसे पढ़ें, इसलाम के जानकारों से अलग विरादबासी बयान है, उनको लेकर क्या कुछ सोच रखते हैं इसलाम के जानकार, यह आपके सम्मुख रखते हैं, आज के लिए बसता हैं